जय हिंद साथियों, आपसे एक ग्रेट वेलकम है Army Tayari dot in YouTube channel पर। यहाँ पर मैं लेकर के आ चुका हूँ आज एक और यहाँ पर आ, कह सकते हैं जॉब भर्ती वैकेंसी जो कि ex-servicemen के लिए निकल के आती है। यानी कि भूतपूर्व सैनिक अगर आप हैं तो आपके लिए यहाँ पर जो है यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब मैं लेकर के आया हूँ, जो कि यहाँ पर दसवीं पास की क्वालिफिकेशन पर आई हुई है, ऑल ओवर इंडिया के लिए आई है। यानी कि आप भारत में किसी भी राज्य, किसी भी ज़िले, किसी भी स्टेट में रहते हैं, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं ऑनलाइन। और साथ ही साथ आप इसमें जो है अगर दसवीं पास है तो आप इसे इसमें जा सकते हैं, ex-servicemen अगर हैं तो। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ डिटेल के साथ में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया, आज ही चैनल को Subscribe करें और बगल में एक छोटी सी घंटी उसे दबा के रखें ताकि आपको इंडियन आर्मी, डिफेंस जॉब या फिर ex-servicemen की जो जॉब होती है उसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले सही और सटीक मिलते रहे। चलिए, तो यहाँ पर हम अभी जो ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे I G C A R gov dot in पर यहाँ पर वेबसाइट है और इस वेबसाइट पर हम आए हैं। यहाँ पर देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ये वेबसाइट है, जो कि यहाँ पर Indira Gandhi centre of atomic research है। यहाँ पर रिक्रूटमेंट निकल के आई है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो रिक्रूटमेंट का एक यहाँ पर बार बना हुआ है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आपके पास एक Notification आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पर दूसरे नंबर पर एडवर्टीजमेंट निकल के आ जाता है। और यहाँ पर जो है एक भर्ती आई हुई है, एक यहाँ पर ex-servicemen के लिए जॉब निकल के आई हुई है और उसको हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। चलिए, तो यहाँ पे हमने जो है यहाँ पर पीडीएफ जो है इसका डाउनलोड कर लिया, उसी के बगल में पीडीएफ आपको दिख रहा होगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्टली डाउनलोड भी कर पाएंगे। यहाँ पर अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर ये पूरा यहाँ पर देख पा रहे होंगे पूरा डिस्ट्रिक्ट, ये जो है तमिलनाडु चेन्नई की तरफ से भर्ती निकल के आती है। कलप्पा कलपक्कम जो यहाँ पर है डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पर भर्ती ये बेसिकली आई हुई है और ये ऑल ओवर इंडिया के यानी कि सभी के लिए आई हुई है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो ये वैकेंसी निकल के आती है, इसमें साफ-साफ यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है post reserve for ex serviceman. यहाँ पर जहाँ पर स्टार मार्क लगा हुआ है वो ex-servicemen के लिए पोस्ट है और स्टार मार्क अगर गौर से देखेंगे तो यहाँ और यहाँ पर यानी कि ड्राइवर ओजी और इसके अलावा सिक्योरिटी गार्ड जो है, इन दोनों पोस्ट पर यहाँ पर जो ex-servicemen की जो जॉब आई हुई है। और ये ग्रेड यहाँ पर कह सकते हैं ग्रुप जो सी की जॉब है, दो दो पोस्ट सभी में आई हुई है दोनों के अंदर और ये गवर्नमेंट जॉब है, ये भी आपको ध्यान में रखना होगा। इसकी क्वालिफिकेशन वगैरह आपको मैं बता देता हूँ यहाँ पर। चलिए, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है आपको साफ-साफ दिख रहा होगा कि ये जो ड्राइवर ओजी की जो पो-, पोस्ट है उसकी यहाँ पर वैकेंसी के बारे में दी गई है जानकारी। दो यहाँ पर ex-servicemen की यहाँ पर साफ-साफ भर्ती आई हुई है। दसवीं पास आपको यहाँ पर बोला गया है, टेंथ पास होना चाहिए, आपके पास एक वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, लाइट या फिर हैवी व्हीकल वहाँ पर आपके पास जो है इसका लाइसेंस भी होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर यहाँ पर जो एंड लगा हुआ है यानी कि दोनों लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। और साथ ही साथ यहाँ पर जो है आपके पास आ, मोटर मैकेनिक का थोड़ा मोड़ा नॉलेज होना चाहिए, डिग्री नहीं मांगा गया, नॉलेज होना चाहिए। जैसे कि कुछ थोड़ा मोड़ा अगर ख़राब वगैरह हो जाता है तो उसको आप कम से कम ठीक कर सके, अगर नहीं है तो भी दिक्कत नहीं है, यहाँ पर बस बोला गया है आपको जानकारी के लिए। इसके अलावा यहाँ पर जो है आपको साथ ही साथ यहाँ पर एक्सपीरियंस आपके पास कंसोलिडेटेड होना चाहिए तीन साल का, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इस ट्राइबल पोस्ट के लिए। इसमें आपको यहाँ पर देखा जाए तो उन्नीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी, उन्नीस हज़ार नौ सौ यानी कि बीस हज़ार रुपये। साथ ही साथ यहाँ पे आपको डीए अलग से मिलेगा और इसके अलावा और भी जो अलाउंसेज है यहाँ पर वो भी यहाँ पर अलग से आपको पे किया जाएगा, यानी कि लमसम कह सकते हैं पच्चीस हज़ार रुपये तक की आपकी सैलरी जो है यहाँ पर बन जाएगी, उसमें ऊपर नीचे थोड़ा मोड़ा हो सकता है। यहाँ पर सिलेक्शन मेथड लिखा हुआ है कि यहाँ पर क्या क्या सिलेक्शन किया जाएगा, किस लेवल से किया जाएगा। तो यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट किया जाएगा, ड्राइविंग टेस्ट होगा और उसके बाद ही आपका इसमें सिलेक्शन किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर अगर देखा जाए तो सिक्योरिटी गार्ड की भर्ती जो है यहाँ पर ex-servicemen के लिए आई हुई है और इसमें देखा जाए तो इसमें भी दो पोस्ट ही है और इसमें भी अगर आप देखेंगे तो दसवीं पास यानी कि टेंथ पास यहाँ पर मांगा गया है। और ये जो है बेसिकली अगर देखा जाए तो ये टेंथ पास आपको याद रखना चाहिए कि टेंथ पास बोला गया है। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखा जाए तो आपको यहाँ पर फिजिकल वगैरह भी इसमें भी यहाँ पर मांगा गया है। यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट लिया जाएगा, आपका फिजिकल हाइट वगैरह भी चेक किया जाएगा, रिटर्न एग्जामिनेशन होगा तब यहाँ पे आपको भर्ती मिलेगी। इसमें भी जो है सैलरी जो है इसमें अठारह हज़ार रुपये प्लस डीए और अनाउंसेस जोड़ करके ये लगभग आपको बाईस तेईस हज़ार रुपये इसमें सैलरी मिलने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर हाइट वगैरह की जानकारी दी गई है। तो जो यहाँ पर जिस भी एरिया से है या फिर अनरिजर्व कैटेगरी के, तो यहाँ पर आप अपना हाइट, वेट और चेस्ट वगैरह चेक कर सकते हैं इस पीडीएफ को डाउनलोड करके। लिंक सारा मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अप्लाई का भी, और साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो है इस Notification को डाउनलोड करने का भी दे दूंगा। चलिए, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे चिनअप्स वगैरह भी लगाना है, आपके एज के अनुसार बताया गया है। चिनअप, पुनअप्स के पुलअप्स हो गया, सिटअप्स कितना लगाना है। सौ मीटर की रनिंग होगी, बीस सेकंड में करना होगा। लॉन्ग जंप यहाँ पर कराया जाएगा, तीन चांस मिलेगा। और यहाँ पर और भी चीज़ें जानकारी दी गई है। एग्जामिनेशन पैटर्न पर बताया गया कि कितने नंबर का एग्जाम होगा, कितना पैटर्न होगा, तो आप इसे खुद से चेक कर लें। चलिए, तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे कैसे अप्लाई करना है, तो ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। डेट यहाँ पर जो है आपको पुराना दिख रहा होगा, लेकिन इसका डेट को इंक्रीज़ कर दिया गया, आप ऑफिशियल वेबसाइट पर देख सकते हैं। लास्ट डेट इसकी तीस जून है। तीस जून तक आप इसका फॉर्म यहाँ पर I C A R gov dot in पर भर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से आप अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट लगता है इसके बारे में, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करके फ़ोन करके पूछ सकते हैं, मेल कर सकते हैं। यहाँ पर मेल I D भी दिया हुआ है, आप इसके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर पूरा पता दिया हुआ गया, गया है, तमिलनाडु में ये होगी, इसकी जानकारी भी दी गई है, क्या-क्या चेंजेस हुआ आप कॉल करके भी पता कर सकते हैं। और यहाँ पर तीस तारीख तक इसकी लास्ट डेट है। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए तो यहाँ पर पूरा डॉक्यूमेंट का यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, पूरा यहाँ पर लिखा हुआ है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप इसे खुद से डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हो। कैसी लगी जानकारी लाइक करके ज़रूर बताएं, और जो जो यहाँ पर ex-servicemen के हैं बिल्कुल कमेंट करके हमें ज़रूर से बताएं, ताकि हम और भी आपके लिए इन्फॉर्मेशन जॉब की लेकर के आ सकें।